जय हिंद साथियो स्वागत है आप सभी काज की समयत्पून क्लास में जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं UK की प्रधान मंतरी लिश्ट रस ने दिया इस्तीफा कौन होगा UK का नया प्रधान मंतरी कौन होगा उत्तर UK का मैं उम्मीद्वार जो कि प्रधान मंतरी के पद को या इस सेशन को लेट लेने का कारण यही है कि मैं सोच रहा था कि इस सेशन को हम तभी लेते हैं जब UK को एक नया प्रधान मंतरी के चेहरे की रूप में कोई न कोई एक उम्मीद्वार व्यक्ति मिल जाता किन्तु परंद वही हाल है UK में कि एक अनार सौ बिमार तात पर यह है नहीं च twpark कि कुर्सी एक है किणतु उसके लिए जओ एक उम्मीद्वार छुg लगे हुए है लाइन में वो काफी सारे हैं उन सारों को हम आपको अगबद कराऊंगा आने वाले सेशंस में पहले हम बढ़ते हैं आगे सेशंश में कि हमें सेशं को क्यू लेके आ रहे हैं इस class को क्यों लेके आ रहे हैं जर्या जानते हैं यह आप देख सकते हैं कुछ major newspapers की headlines हैं जिसमें दिखाया जा रहा है list trust announces exit और UK को तीन महीने के अंदर तीसरा PM यानि कि तीन महीने के अंदर UK की अंदर ऐसा political crisis उत्पन हुआ है ऐसा economic crisis उत्पन हुआ है जिसकी बज़ाइसे ल दिनाव के लिए एक बकायदा conservative party के अंदर एक फिर से face भून रहे हैं यह प्रधान मंतरी face भून रहे हैं तो यह कुछ इस तरीके का UK का political crisis चल रहा है यह देखिए आपको यह लिश्ट्रस दिखाई दे रही हैं यह लिश्ट्रस वही महला हैं जो जिनोंने अभी 10 डाउनिं जो इन्होंने महाँ पर दिया आईए आपको सुनवाते हैं कि इन्होंने महाँ पर क्या बोला है साथी उस भाशन को सुनवाने से पहले आपको बता देते हैं कि यह UK की ऐसी प्रधान मंतरी हैं जो इनका सबसे छोटा कारिकाल रहा है मात्र 44 दिनों के अंदर लिश्ट्रस क के अंदर पार्टी के दोला चुना गया था अगस्त 2020 के अंदर नोंने अपने पत की सबत ली थी साइद और अक्टूबर के अंदर कारिकाल समापत हो जाता है जुलाई में जब बोरिस जॉंसन साथी अभी मुस्कानी को शुरूआ से शुरू करेंगे किन्तों आप पत्ता गुबी का साइन दिखाई दे रहा है आप देख पा रहे होंगे इस कॉर्णर में एक पत्ता गुबी दिखाई दे रही है तो देखिए इनके उपर मीम्स बनके आ रहा है कुछ तो लिब यह दिखिए लेट्यूस पॉन लिज्ट्रस गॉन इन 45 डेज तात पर यह है इस मीम का लोग इनका मजाक उड़ा रहे हैं लोग इनकी खिली उड़ा रहे हैं कि इससे ज्ला दिन तो दीधी कत्ता गुबई चल जा तो वह दम उसे जार वह देखिए खारेगर मारे जानते हैं कि दिदी का के रही हैं। जानते हैं। कि जानते हैं। as leader of the Conservative Party. This morning I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady. We've agreed that there will be a leadership election to be completed within the next week. This will ensure that we remain on a path to deliver our fiscal plans and maintain our country's economic stability and national security. I will remain as Prime Minister until a successor has been chosen. Thank you. economic crisis, which in the UK has been opened, I didn't do it. I didn't do it. I didn't do it. I didn't do it. This is why I met the chairman of the 1922 committee, Sir Graham Brady. I met him with Prince King Charles. This is why I met the president of the United States of the United States of the United States of the United States of the United States. नेमालिच्टिए अर्छाशाञ्ट गनेरेटी के सचर्वाइन से मिलें ए, यह चताजाण है. यह चताजान है, यह चताजान। ऐस जब मैस्त्यमूर पत्वे बैठे हुए थे तो उन्होंने स्वांव जी सुनक जी ने रेकाइन दै और उन्हों और उन्होंनेर शत्वर्ण क्या दिया करनाइब को भीजंशन के दुर्म की डिस्मेंशija मेंगें किया उन्हों आपने UK की जो जनता है उसके उपर covid protocol सही से नहीं लगाए कोवुइट की does लाइन आपकी यूपनों सही से नहीं लगाहिए इस तरीके के उन्हें रहा उन्हां ने गनिष्ट मित्र थे एक गनिष्ट संबंदी थे तो इस बजहाद से रिशी सुनक ने कहा कि यह अच्छा वक्त है सत्ता परिवरतन करने का इन्हों ने अपना रेजिंगेशन देख दिया एक महत्तपूर पॉर्टफोलियो समालने के कारण इनके जस्ट बाद तुरंत बाद इ लेकिन आप उनका नाम सुन लीजिजे साजिद नाविद के साथ है हैल्गी सुनक जी के साथ इस्टीफा ל-द दिया स्थीफ़ए दिने के वाद फिर शुरू होता है स्पीफों का हम एक वर्ड इस्तिमाल कर रहे हैं सत्पीफौं का दोर साथ्यों आप महंखाई का दोर सु कि UK आज कल देख रहा है चाए वो लिस्ट्रस का कारेकाल रहा हो चाए वो बोरेज जॉंसन जी का कारेकाल रहा हो इस्तिफ़ों के कारण ही वहां की सरकार गिर रही है आईए आप कुछ अभी बताएंगे लिस्ट्रस की सरकार ने किसके स्तिफ़े दिये हैं लेकिन ये कारण थे बोरे जॉन्सन की शरकार जाने के तो फिर इनके यह क्या होता है एक party elections होते हैं और इनकी जो पार्टी है बोरे जॉन्सन जी की conservative party इनको प्रद्वान्मंत्री के पत्स अपनी seat गवानी पड़ती है seat गवाने के वाद इनके elections होता है जिनमे रिसी सुनक जी और यह लिश्ट्रिस नाम की महिला जो कि अभी प्रधान मंतरी के रूप में सर्व कर रही थी इन दोनों के बीच में काड़ी डखकर होती है लेकिन रिशी सुनक जी को आपका समर्थन होता है किसका कंजरिवर्टर पार्टी की मेंबर्स का लेकिन इनको सपोर्ट होता है यूके क प्रधान मंतरी बंते हैं हालांग कि इस रिशी सुनक इस बात को पहले से ही चेताते हैं कि इनकी पॉलिसी कुछ इस तरीके के नहीं आउसप कर सकते हैं यह एक उनमिक क्राइस उत्पन कर सकती हैं जोकी यूके में इस समय देखने को भी मिल रहा है इनके कारिकाल में अब हम स्वेला ब्रियवर मैं नाम की माइला है जिनका नामें फॉर्मर हॉम सेक्रेटरि हुआ करती थी इनोंने अपना त्यूंशन दिया इन जवरदस्ति दिलवाया गया यह धिया घ्रा लांग की मीडिया रिपोर्टस में एक लेम किया जा रहा है वह है कि इन जवरदस्ति दिलव दिलवाया गया है क्यों दिलवाया गया है उसका एक मैथ्पूर्ण कारण है कि इन्होंने भारत के उपर माइग्रेशन पॉलिसी के उपर बोल दिया था क्योंकि भारत जो था बिटन के साथ सेन कर रहा था बोल डिया बहरत आए हुए तो गुजराथ के अंदर जब वह जएसीवी के ऊपर अपने चड़ी हुई चड़ती हुए तस्वीर देखे सबरे तो इनकी तरफ से comment आता है एक Comment अता है योटी बोलती है कि भारत में भारत की ढें कर जो को है वह अर्जके बचे हुए अप्वों पुझानकारी होगी यूकैं में भारत उसरेटी में है। यू ए में भारत मैंजोरेटी में भारत की migrants new मैस्वाइटी में तो इन Babe पॉलिशिज चोंति हिसकी तो तो उसमें कि चो हम वापस वेजने का का रिक करेंगे तो इनकी तुरफ से क wise बैयन आता है इसमें इसंट कहते हैं कि हम भारत के माइगरेंट को आगकर नहीं रख सकते हैं क्योंकि वो घूमने के लिए भी आते हैं तब भी हमारे देश में ज्यादा दुनों तक रुक जाते हैं तो इनकी बात फिर इनकी कैबिनेट से पॉलिसी यह यह चाहतीं ती क्योंकि अंदर जो महगाई भड़ रही है उसको हम टेक्स कटके थुरू कंट्रॉल कर सकते हैं यह पॉलिसी लेकि आती हैं उन्होंने कहा कि हम 45 trillion pound के आसपास लगवक 50 million dollar के आसपास कि ये tax cut करने का ये बाता करती हैं कि हम उस tax को cut करेंगे हालंकि इस tax को भरपाई कहां से करेंगे इसके बारा मनोंने कोई policy नहीं बनाई थी इसी वज़े से यही मात खाती हैं और इसी वज़े से ने स्थीफा देना प रहे हैं लिश्ट्रस जीने अपने भाषन में एक सब्सक्राइब इस्तिमाल किया था 1922 कमेटी की चेर परसंट से वह मिली तो 1922 कमेटी आखिरकार क्या है अभी बताते हैं आपको 1922 कमेटी क्या है तो साती 1922 कमेटी जो है वो यह उस तमय बनकर आई थी आपके सामने फॉर कमेटी की जो कि लीडर को चुनने के लिए बनाई गई थी और उसके हैड कौन है उसके हैड जो है वो भी यह हैं ग्राम ब्रैडी जी आपको दिखाई दे रहे हैं अब हम दोस्तों बात करते हैं कि आखिरकार लिश्ट्रुस को रैजिंग नेशन क्यों देना पड़ा तो ल साल में पहली बार इतनी महंगाई देखने को मिली है यूके के अंदर जहां पर मिल्क एग वीट राइस यह सारी कीमतों के ऊपर जो प्राइसे से वो काफी ज्यादा बढ़ा दिये गए हैं साथी साथ यह आपके लिए हम कुछ गिराफ लेकर आई हुए हैं 2012 से लेकर 2023 2022 तक परसंट यह नॉन एलकोहलिक बेवरेज और फूड दिखाई दे रहा है ठीक है तो यह अजीव लेवल की महंगाई देखने को मिलें जिससे क्यूके की जनता परिशान है और साथी साथ यह आपको दूसरे ग्राप दिखाई दे रहा है इसमें CPI OOH और CPI यह चीप तीन पॉंड की कीमतों में लगातार गिरावट यूएस डॉलर के कंपेरिजन में पॉंड का नीचे गिरते आना एक अजीव चिंता है एक अजीव दोविधा है कि पॉंड का नीचे गिरना मतलब डॉलर का लगातार मजबूत होना और पॉंड का लगातार कमजोर होना जिसमें सरकार नाकाम रही और पाउंड की कीमतों को लगातार गिरनाती रही जिससे की यूके की पॉलिशी के ऊपर एकोनोमिक पॉलिशी के ऊपर फाइनेंशल पॉलिशी के ऊपर काफी ज्यादा एफेक्ट पड़ा यूके की जनता के ऊपर काफी ज्यादा एफेक्ट पड़ा तीसर विपिता रेजन जो इनका था आँझेquito मैच्परांटे ये कियों कiska गर्यात करें जो आपको जानते हैं कियोकि धंदधा कंट्री थे तो शुक्रांड़ कंट्री से Pirate तरीके से नहीं कहुंगों समय लीकेस थे अमेरिका की तरफ से किये गए हालांकि इस बात का ऐसे कोई गवर्मेंट ऑफिशल्स करवाया है कि रस्या मीडिया यह दावा करते है कि वह अटैक जो ते कहीं है गैस की सप्लाई लगातार नहीं हो रही है इस वज़े से जनता है इनकी परेशां यह कुछ रीजन्स थे जिनकी वज़ेसे इनको रेजिंग नेशन देना पड़ा अपना रेजाइन देना पड़ा मात्र 45 दिनों के अंदर इनकी पॉलिसी उस तरह से नहीं थे जिस तरह से देश को चलाना चाहिए और अब देखते हैं इन्होंने ऐसा कहा था जब रेजिंग येशन दिया था तो उस समय इन्होंने बोला था अपने भाशन में कि 28 अक्टूबर तक हम देश को नेक्स्ट पीम दे सकते हैं और जब तक प्रधान मंत्री हमारे इस देश को नहीं मिलत आई तब तक मैं ही सक्सेसर के रोप में प्रधान मंतरी कीरोप में कारिकाल करूंगे आप अब को देख सकते हैं यहां पर एक कंजर्वेटिब पार्टी है जो कि 2017 की वी हम जनरल इलेक्शन की सीट्स ले के आए हैं और जनरल इलेक्शन 2019 की भी शीट्स लेकर आए हुए हैं मैं इस चार्ट को इसलिए कवर कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे साथियों के मन में कुशन आ रहा हूं को जब तीन वार पतानमंतिर रियाजिंग नेशन दे चुके हैं तीसरी वार जब सत्ता परिवरतन हो रहा है तो क्यों ना हम दुबारा चुनाओ करा दें तो दुबारा हम नहीं करा सकते उसका एक मेंथपूर्ण रिजन है क्योंकि शाड़े 600 सीट की इनकी पार्लियमेंट होती है उसमें से 365 सीटों का मेजॉरेटी जो वो कंजर्वेटर पार्टी के पास है यहां पर दो पार्टी एक मेंथपूर्ण वुमी का निवाति चीन एक लेवर रहेंगे देश्त को नए नए चेहरों से मिलवाते रहेंगे यह इस पॉलिसी के उपर चल रहे हैं और साथियों आप कमेंट में बताइए हमको कि आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो धन्यवाद लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएग जए हिंद